जय हिंद बच्चों, स्वागत है अपने इस यूट्यूब चैनल में। बच्चों, आज के इस वीडियो में हम कक्षा बारह के विद्यार्थियों के लिए समाजशास्त्र का ये जो है मॉडल पेपर लेकर आए हैं। दो हज़ार जो बच्चों 2024 बोर्ड के एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा। और दोस्तों बच्चों, यह यूपी बोर्ड रहेगा और सभी बोर्ड के लिए रहेगा, क्योंकि ये ये जो है एनसीईआरटी रहेगा। तो 2024 में किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाएंगे मॉडल पेपर, आइए देखते हैं। देखो बच्चों, कक्षा बारह के विद्यार्थियों के लिए जो समय मिलेगा आपको, उस समय तीन घंटे पंद्रह मिनट का रहेगा। कितना रहेगा समय? तीन घंटे पंद्रह मिनट का। और उसके बाद में पूर्णांक जो आपका रहेगा वो जो है सौ अंकों का रहेगा। पूर्णांक जो है आपका सौ अंकों का रहेगा। और उसके बाद निर्देश क्या रहेंगे, प्रारंभ में जो है पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित दिए। उसके बाद में अभी प्रश्न अनिवार्य, सभी बच्चों प्रश्न अनिवार्य रहेगा और प्रश्नों के लिए निर्धारित अंक उनके सम्मुख अंकित हैं। एक से दस तक बहुविकल्पी रहेगा, उसके बाद में एक से बीस तक अतिलघुत्तरीय प्रश्न रहेगा, उसके बाद में लघुत्तरीय प्रश्न रहेगा, उसके बाद में दीर्घ उत्तरीय प्रश्न देखने को आपको मिलेंगे। तो किस प्रकार से क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे, चलिए देखते हैं जो है। देखो बच्चों, इस प्रकार पहले बहुविकल्पी प्रश्न रहेगा जो दस अंकों का आपको मिलेगा। देखो पहला क्वेश्चन है, राजा राम मोहन राय ने बंगाल में किस अभियान का नेतृत्व किया था? तो राजा राम मोहन राय ने बंगाल में जो है सती प्रथा विरोधी का अभियान का नेतृत्व किया था। सही जवाब बच्चों यहाँ सी हो जाएगा। राजा राम मोहन राय ने बंगाल में किस अभियान का नेतृत्व किया था? तो सती प्रथा विरोधी आंदोलन का नेतृत्व किया था। द वेल्थ ऑफ नेशंस नामक पुस्तक की रचना किसने की थी? तो बच्चों द वेल्थ ऑफ नेशंस नामक पुस्तक की रचना एडम स्मिथ ने की थी। किसने की थी? एडम स्मिथ ने की थी। एडम स्मिथ क्या है बच्चों? ये अर्थशास्त्र के जनक कहे जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ से एक एक नंबर आपको मिलेगा। भारत में जो है खदान अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ था? तो वर्ष उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। भारत में जो खदान अधिनियम पारित हुआ था उन्नीस सौ बावन ईस्वी में पारित हुआ था। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा देश हरित क्रांति से अधिक लाभान्वित हुआ था? कौन सा ऐसा प्रदेश था जो हरित क्रांति से सबसे ज़्यादा लाभान्वित हुआ था? तो बच्चों वो राज्य का नाम है पंजाब। कौन सा राज्य है? पंजाब। निम्न में से किस राज्य में वन पंचायत का गठन किया गया है? किस राज्य में वन पंचायत का गठन किया गया है? तो बच्चों सही जवाब हो जाएगा सी हो जाएगा उत्तराखंड। उत्तराखंड राज्य में वन पंचायत का गठन किया गया है। तो बच्चों इस प्रकार से क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे दो हज़ार चौबीस बोर्ड एग्जाम में, आप देखते रहिए। ब्रिटिश शासनकाल में अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों के मध्य सूची वर्ष तैयार की गई थी। ब्रिटिश शासनकाल में अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों, अनुसूचित जाति आप लोग जानते हैं जिसको, जिसके अंतर्गत एस सी जिसको कहते हैं और जनजाति जिसको हम लोग क्या कहते हैं एस टी कहते हैं भारतीय संविधान में। तो अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों के मध्य सूची किस वर्ष तैयार की गई थी? तो बच्चों वर्ष उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में तैयार की गई थी। कब की गई थी? वर्ष उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में। आर्थिक उदारीकरण की नीति को जो है किस वर्ष अपनाया गया? तो आधुनिक उदारीकरण की नीति को बच्चों किस वर्ष अपनाया गया? वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में।
आर्थिक उदारीकरण की नीति को जो है वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में अपनाया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। जनसंख्या वृद्धि के द्वितीय चरण में किन देशों को शामिल किया जाता है? जनसंख्या वृद्धि के द्वितीय चरण में किन देशों को जो है शामिल किया जाता है? तो बच्चों विकासशील देशों को जो है शामिल किया जाता है। जनसंख्या वृद्धि के द्वितीय चरण में विकासशील देशों को जो है शामिल किया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। बच्चों एक एक नंबर को आपको ऐसे क्वेश्चन मिलेंगे। भारतीय समाज के आधुनिकीकरण में शामिल मॉडल है समाजवाद, प्रजातंत्र, धर्मनिरपेक्ष, ये सभी। तो यहाँ सही जवाब डी हो जाएगा, ये सभी हो जाएगा। यानी भारतीय समाज के आधुनिकीकरण में समाजवाद भी है, प्रजातंत्र भी है, धर्मनिरपेक्ष भी है, ये सभी चीज़ें हैं बच्चों, इसलिए यहाँ जो है उपयुक्त सभी हो जाएगा। साक्षात्कार का उस स्वरूप माना जाता है सामुदायिक की सामूहिक की व्यक्तिगत की इनमें से कोई नहीं। तो सही जवाब सी हो जाएगा, जो है व्यक्तिगत हो जाएगा। ठीक है, चलो अतिलघुत्तरीय प्रश्न जो रहेगा तीन तीन अंकों का मिलेगा बच्चों। आइए हम लोग देखते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है। पहला क्वेश्चन है कि औपनिवेशिक काल में भारतीय चेतना का विकास कैसे हुआ? औपनिवेशिक मीन्स क्या होता है बच्चों? औपनिवेश। देखो जब हमारे देश पर अंग्रेजों का शासन था तो उस समय उस काल को औपनिवेशिक काल कहा जाता था। ठीक है, यानी हम लोग गुलाम थे किसके बच्चों? अंग्रेजों के। तो औपनिवेशिक काल में भारतीय चेतना का विकास कैसे हुआ? देखो क्वेश्चन कई बार परीक्षाओं में पूछे गए हैं, तो आइए इसका उत्तर भी देख लेते हैं हम लोग। देखो औपनिवेशिक शासनकाल में विशिष्ट भारतीय चेतना का जन्म हुआ, क्योंकि औपनिवेशिक शासन ने पहली बार भारत को एकीकृत किया तथा पूंजीवाद, आर्थिक परिवर्तन एवं आधुनिकीकरण से जो है भारत को जो है परिचित कराया गया। उपनिवेशवाद से आप क्या समझते हैं? देखो बहुत सरल क्वेश्चन है, सब हर वर्ष परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। उपनिवेशवाद से आप क्या समझते हैं? तो आइए इसका उत्तर देखेंगे। देखो बच्चों, एक स्तर पर एक देश के द्वारा दूसरे देश पर शासन को उपनिवेशवाद माना जाता है। आधुनिक काल में पश्चिमी उपनिवेशवाद का सबसे अधिक प्रभाव रहा है। संविधान ने पिछड़ी जातियों के विकास में क्या योगदान दिया? संविधान ने पिछड़ी जातियों, जिसको हम लोग ओबीसी कहते हैं, अदर बैकवर्ड कास्ट, संविधान ने पिछड़ी जातियों के विकास में क्या योगदान दिया? तो आइए इसका उत्तर देखेंगे। देखो संविधान ने सामाजिक रूप से पिछड़ी जातियों के विकास के लिए बिना किसी भेदभाव के रोजगार उपलब्ध करवाए तथा उन्हें इन्हें समाज की मुख्य धारा में शामिल किया गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन है बच्चों, प्राकृतिक निरोध क्या है? प्राकृतिक निरोध क्या है? देखो माल्थस ने जनसंख्या नियंत्रण के दो उपाय बताए हैं, प्राकृतिक निरोध एवं कृत्रिम निरोध। प्राकृतिक जो प्रकृति द्वारा, कृत्रिम जो मानव द्वारा। ठीक है, देखो बच्चों ये सब क्वेश्चन आपको प्लेलिस्ट के माध्यम से आप यदि आप हमारे समाजशास्त्र के सभी वीडियो देखना चाहते हैं तो कक्षा बारह समाजशास्त्र के नाम से प्लेलिस्ट बनाई गई है, आप सभी वीडियो बच्चों देख सकते हैं। उसमें मॉडल पेपर मिलेगा, एक नंबरी, दो नंबरी, बहुविकल्पी, अतिलघुत्तरी, दीर्घ उत्तरी, यानी सभी प्रकार के जो है क्वेश्चन आपको मिलेंगे।
तो प्राकृतिक निरोध क्या है? तो माल्थस ने जनसंख्या नियंत्रण के दो उपाय बताए हैं, प्राकृतिक निरोध एवं कृत्रिम निरोध। प्राकृतिक निरोध से माल्थस का अभिप्राय बच्चों प्राकृतिक आपदाओं के कारण लोगों की जो है मृत्यु होने से है, जिसके कारण जनसंख्या पर जो है प्राकृतिक रूप से नियंत्रण हो जाता है, जैसे भूकंप, सुनामी आदि। अगला क्वेश्चन है, सामाजिक स्तरीकरण का दूसरा सिद्धांत क्या है? सामाजिक स्तरीकरण का दूसरा सिद्धांत क्या है? आइए इसका उत्तर देखेंगे। सामाजिक स्तरीकरण के दूसरे सिद्धांत के अनुसार सामाजिक स्तरीकरण पीढ़ी दर पीढ़ी बना रहता है या परिवार और सामाजिक संसाधनों की एक जो है पीढ़ी से अगली पीढ़ी में उत्तराधिकार के रूप में घनिष्ठता से जुड़ा हुआ है। अगला क्वेश्चन है, कृषि मजदूरों की निम्न आय का मुख्य कारण क्या है? कृषि मजदूरों की निम्न आय का मुख्य कारण क्या है? तो उत्तर देखेंगे हम लोग। कृषि मजदूरों की निम्न आय का निम्नलिखित कारण है। नंबर एक, निम्नलिखित आ जाए बच्चों, नंबर एक, उनका जो है रोजगार असुरक्षित होता है। नंबर दो, अधिकांश कृषि मजदूर प्रतिदिन दिहाड़ी का कमाने वाले होते हैं। नंबर तीन, वर्ष के अधिकांश दिनों में उनके पास कोई काम नहीं होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखा जाए कि वन पंचायत के बारे में बताइए। वन पंचायत के बारे में बताइए, जिसे नाम से लग रहा है वन यानी पेड़ पौधे संबंधित। देखो बच्चों, उत्तराखंड में महिलाओं ने वन पंचायत की स्थापना की थी। कहाँ की थी? उत्तराखंड में। उत्तराखंड की महिलाओं ने वन पंचायत की स्थापना की थी। वन पंचायत की महिलाएं पौधशालाएं बनाकर छोटे छोटे पौधों का पालन पोषण करती हैं। इसके जो है सदस्य आसपास के जंगलों की अवैध कटाई से सुरक्षा भी करते हैं। अगला क्वेश्चन है, सामाजिक विषमता से क्या अभिप्राय है? सामाजिक विषमता से जो है क्या अभिप्राय है? तो चलिए इसका उत्तर देखेंगे। प्रत्येक समाज में कुछ लोगों के पास धन संपदा, शिक्षा, स्वास्थ्य एवं जैसे जैसे मूल्यवान संसाधनों का दूसरों की अपेक्षा अधिक बड़ा भाग होता है, जबकि कुछ लोगों के पास इनका जो है बच्चों क्या होता है, अभाव होता है, जिसे सामाजिक विषमता कहा जाता है। ठीक है, यानी कुछ लोगों को सुविधाएं, सब सुविधाएं रहती हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी समाज में, गांव में लोग रहते हैं जिनके पास ना तो धन होता है, ना तो शिक्षा होता है, ना तो स्वास्थ्य संबंधी कोई चीज़ें होती, मूल्यवान चीज़ें होती हैं, इसलिए वो पीछे होते हैं दूसरे के अपेक्षा। यही है सामाजिक विषमता। कुछ लोगों के पास होता है, कुछ लोगों के पास नहीं होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, समाजशास्त्र में क्या शिक्षा प्रदान करता है? समाजशास्त्र हमें क्या शिक्षा प्रदान करता है? तो समाजशास्त्र यह शिक्षा प्रदान करता है कि हमें विश्व को न केवल स्वयं की बल्कि दूसरों की दृष्टि से भी देखना चाहिए तथा मानव समाज के संदर्भ में जो है निष्पक्ष वैज्ञानिक सत्य की ओर बढ़ना चाहिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि साक्षरता से आप क्या समझते हैं? साक्षरता से आप क्या समझते हैं? तो बच्चों, शिक्षित होने के लिए साक्षर होना आवश्यक है और साक्षरता शक्ति संपन्न होने का संपूर्ण साधन है। अब भारत का लगभग दो तिहाई भाग साक्षर है, यानी पढ़ा लिखा है। चलिए लघुत्तरीय क्वेश्चन देखेंगे जो आपको छः अंकों का मिलेगा। समाजशास्त्र में सहज समान बोध क्या है? देखो लघुत्तरीय क्वेश्चन आपको छः अंकों का मिलेगा बच्चों। समाजशास्त्र में सहज समान बोध क्या है? चलिए इसका उत्तर देखेंगे जो छः छः अंकों को आपको मिलेगा।
समाजशास्त्र में सहज सामान्य बोध क्या है? देखो, समाज की घटनाओं, परिस्थितियों और उसके स्वरूप के बारे में जानकारी प्राप्त करना समाजशास्त्र कहलाता है। समाजशास्त्र समाज के व्यवस्थित वैज्ञानिक अध्ययन पर आधारित है। समाज के बारे में या किसी अन्य विषय के बारे में जो ज्ञान कोई व्यक्ति या बच्चा अपने समाज या परिवार में रहकर प्राप्त करता है उसे सहज सामान्य बोध कहते हैं। ठीक है, इस ज्ञान के लिए व्यक्ति को किसी पुस्तक, विद्यालय तथा घर आदि की कोई आवश्यकता नहीं होती है बच्चों। उसे यह ज्ञान अपने आसपास के वातावरण से ही जो है सरलता से मिल जाता है। इसी कहते हैं समाजशास्त्र में सहज सामान्य बोध। ठीक है, इस बच्चों इस चीज़ें में समाजशास्त्र में सहज सामान्य बोध ऐसा चीज़ होता है जिस, जिसमें बालक को किसी विद्यालय वगैरह शिक्षा नहीं मिलती है, उसको छोड़कर अन्य उसके आसपास वातावरण में उसको शिक्षा मिलती है, गांव समाज में शिक्षा मिल जाती है। इसी को कहते हैं समाज सहज सामान्य बोध कहते हैं। चलिए आओ अगला उत्तरी क्वेश्चन है जो पूछे गए हैं बच्चों, आइए देखते हैं model paper में। सामाजिक संरचना में होने वाले परिवर्तन पारिवारिक संरचना में किस प्रकार परिवर्तन ला सकते हैं? सामाजिक संरचना में होने वाले परिवर्तन पारिवारिक संरचना में किस प्रकार परिवर्तन ला सकते हैं? तो ये अगला लघुत्तरीय क्वेश्चन देखेंगे, छह अंकों का है। देखो, परिवार हमें जीवन का, परिवार हमारे जीवन का अभिन्न अंग माना जाता है। हमारे लिए इसका जो है अस्तित्व स्वतः स्वीकृत माना जाता है। सामान्य तौर पर परिवार की संरचनाओं में ही जो है बदलाव नहीं आता, बल्कि सांस्कृतिक विचार, मानकों और मूल्यों में भी परिवर्तन होते हैं। सामाजिक संरचना में होने वाले परिवर्तन पारिवारिक संरचना को जो है प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करते हैं। परिवार समाज की मूल इकाई माना जाता है बच्चों। परिवार के संयुक्त रूप से मिलने पर समाज का निर्माण होता है। कोई भी परिवार समाज से पृथक नहीं किया जा सकता। समाज में संयुक्त एवं एकाकी परिवार की मूल प्रधानता होती है। बदलते सामाजिक परिवेश में बदलते सामाजिक परिवेश में जो है आज संयुक्त परिवार की स्थिति दिन प्रतिदिन कमजोर होती जा रही है, वहीं जो है एकाकी परिवार की प्रधानता बढ़ती जा रही है। परिवार आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक, शैक्षिक क्षेत्रों से संबंध रहता है, जो सामाजिक परिस्थिति का जो है अभिन्न हिस्सा होता है। वैवाहिक संबंध भले ही दो परिवारों के बीच होते हैं बच्चों, परंतु इसे सामाजिक जिम्मेदारी का विशिष्ट हिस्सा माना जाता है। इस प्रकार सामाजिक संरचना में होने वाले परिवर्तन पारिवारिक संरचना को जो है प्रभावित करते हैं। अब बच्चों जो है दीर्घोत्तरीय प्रश्न भी आते हैं, आप लोगों को तो कुछ दिखाते हैं। देखो, दीर्घोत्तरीय क्वेश्चन जो है आठ अंकों को आपको पूछे जाएंगे, जिसे हरित क्रांति के सामाजिक आर्थिक प्रभाव की जो है विवेचना कीजिए, स्वतंत्रता के बाद हुए ग्रामीण समाज में परिवर्तन की व्याख्या कीजिए। जहां अथवा दिया गया है बच्चों एक ही क्वेश्चन करेगा करना पड़ेगा, चाहे इसको करो चाहे इसको। ठीक है, भारतीय ग्रामीण समाज की जाति एवं वर्ग संरचना के बारे में बताइए, अथवा करके देखा परिवार से आप क्या समझते हैं। सब क्वेश्चन बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और इसके प्रमुख स्वरूपों की जो है व्याख्या कीजिए। तो आठ आठ अंकों को दीर्घोत्तरीय प्रश्न देखने को आपको बच्चों मिलेंगे। हरित क्रांति के सामाजिक आर्थिक एवं प्रभाव विवेचना कीजिए। चलिए इसका हम लोग उत्तर देख लेते हैं।
चलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार परीक्षा में पूछा गया, 2024 बोर्ड परीक्षा में जरूर दोस्तों पूछे गया आएगा, आठ नंबर का एकदम पक्का समझ लो। देखो बच्चों, हरित क्रांति मीन्स क्या होता है, सबसे पहले समझिए क्रांति मीन्स होता है एकाएक परिवर्तन, एकाएक बदलाव लाना। तो हरित क्रांति का अर्थ समझाते हुए कृषक समाज पर पड़ने वाले, कृषक माने होता है किसान, कृषक समाज पर पड़ने वाले इसके प्रभाव का जो उल्लेख कीजिए अथवा हरित क्रांति के सामाजिक आर्थिक प्रभाव की जो है विवेचना कीजिए। तो चलिए बच्चों इसका उत्तर देखेंगे बहुत ही सरल तरीके से। क्वेश्चन 2024 में जरूर पूछे जाएंगे। विश्व में हरित क्रांति को प्रारंभ करने का श्रेय वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में नोबेल पुरस्कार विजेता नॉर्मन बोरलाग को जाता है बच्चों, ठीक है। और भारत में एम एस स्वामीनाथन द्वारा जो है हरित क्रांति का प्रारंभ किया गया था। आपसे परीक्षाओं में एक नंबर पूछे जाएगा कि भारत में हरित क्रांति के जनक किसे कहा जाता है, तो एम एस स्वामीनाथन को जो है एम एस स्वामीनाथन द्वारा हरित क्रांति का प्रारंभ किया गया था। हरित क्रांति का तात्पर्य देश के सिंचित एवं असिंचित किसी क्षेत्र में अधिक उपज देने वाले संकर किस्म के बीजों से उत्पादन में वृद्धि करना है, ठीक है। ग्रामीण भारत का प्रमुख व्यवसाय बच्चों कृषि रहा है, आप लोग जानते हो। ज़्यादा से ज़्यादा जनसंख्या जो है भारत में कृषि पर निर्भर है। तो ग्रामीण भारत का प्रमुख व्यवसाय कृषि रहा है। कृषि भी जीवन यापन के रूप में की जाती रही है, परंतु उपनिवेश काल एवं स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात नवीन ज्ञान व तकनीकी के द्वारा खेती एक व्यवसाय के रूप में विकसित होने लगी बच्चों। 1960 और 70 के दशक में उन्नत किस्म के बीज में उन्नत किस्म में बीज, उन्नत खाद और सिंचाई के उपलब्ध नए साधनों ने भारतीय ग्रामों में हरित क्रांति का शुभारंभ किया है। हरित क्रांति में वैज्ञानिक दृष्टि से आधुनिक कृषि यंत्रों का प्रयोग किया जाने लगा है। हरित क्रांति कृषि आधुनिकीकरण का एक सरकारी कार्यक्रम था और इसके लिए अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं द्वारा जो है आर्थिक सहायता दी जाती थी तथा यह जो है अधिक उत्पादकता वाले संकर बीजों के साथ कीटनाशकों, खादों तथा किसानों के अन्य निवेश देने पर जो है केंद्रित थी। हरित कार्यक्रम केवल उन्हीं क्षेत्रों में लागू किया जा सकता था जहां सिंचाई का समुचित प्रबंध था, क्योंकि नए बीजों तथा कृषि पद्धति हेतु समुचित जल की जो है आवश्यकता थी। इसके अतिरिक्त बच्चों हरित क्रांति मुख्य रूप से गेहूं तथा चावल उत्पादन करने वाले क्षेत्रों पर लक्षित थी। इसका परिणाम यह हुआ कि जो है हरित क्रांति कार्यक्रम का प्रभाव देश के कुछ सीमित क्षेत्रों जैसे पंजाब, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, तटीय आंध्र प्रदेश एवं तमिलनाडु के कुछ क्षेत्रों तक ही जो है रहा, ठीक है। वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में गेहूं का उत्पादन एक सौ सत्तर लाख टन हो गया था, जो उस समय का जो है रिकॉर्ड था तथा उसके बाद के वर्षों में यह उत्पादन लगातार बढ़ता गया। हरित क्रांति के बाद जो है कृषि में नवीन मशीनों जैसे ट्रैक्टर, हार्वेस्टर, ट्यूबवेल, पंप आदि का प्रयोग होने जाने लगा बच्चों। इस प्रकार तकनीकी के प्रयोग से कृषि का स्तर बढ़ा तथा कम समय और कम श्रम में जो है अधिक उत्पादन संभव हो सका।
कृषि के मशीनीकरण के चलते कृषि हेतु प्रयोग होने वाली मशीनों के अतिरिक्त हाइब्रिड बीजों, कीटनाशकों, खर खरपतवारनाशी तथा रासायनिक उर्वरकों की मांग में तीव्र वृद्धि हुई। परिणाम स्वरूप देश में इससे संबंधित उद्योगों का जो है अत्यधिक विकास हुआ। हरित क्रांति के फलस्वरूप जो है कृषि के विकास के लिए आवश्यक अवसंरचनाएं जैसे परिवहन सुविधा हेतु सड़कें, ट्यूबवेल द्वारा सिंचाई, ग्रामीण क्षेत्रों में विद्युत आपूर्ति, भंडारण केंद्रों और अनाज मंडियों का जो है विकास होने लगा जो है। विभिन्न फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य व अन्य सब्सिडी, सब्सिडी माने होता है छूट बच्चों, अन्य सब्सिडी सेवाओं का जो है प्रावधान भी इस समय शुरू हो गया था, किया गया। इसके फलस्वरूप किसानों को उनकी फसल का उचित मूल्य मिलना संभव हो गया। किसानों को दिए जाने वाले इस प्रोत्साहन मूल्य से जो है नई कृषि तकनीक अपनाने में सक्षम हो गए। किसानों को जो है वित्तीय सहायता प्रदान वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए विभिन्न वाणिज्यिक सहकारी बैंक, देखो वित्तीय मीन्स होता है पैसे संबंधित होता है, सहकारी बैंक तथा कोऑपरेटिव सोसाइटी आदि के माध्यम से उन्हें ऋण सुविधाएं दी जाने लगी। इस कारण बच्चों किसान कृषि में लगने वाले लागत को जो है आसानी से इन संस्थाओं से प्राप्त कर सके। हरित क्रांति तथा मशीनीकरण से उत्पादन में हुई बढ़ोतरी के कारण जो है ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार के लिए नए अवसर विकसित किए गए हुए विकसित हुए तथा हरित क्रांति की वजह से पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार तथा उड़ीसा में से लाखों की संख्या में मजदूर पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में रोजगार की खोज में जाने लगे। हरित क्रांति के सामाजिक परिणाम, देखो हरित क्रांति के कारण बच्चों भारत के ग्रामीण समाज में व्यापक स्तर पर जो है बदलाव हुए। इनमें से सर्वाधिक महत्वपूर्ण था ग्रामीण समाज का बाजारोन्मुख व गतिशील होना। हरित क्रांति के बाद जो है कृषि किसी पूर्व की भांति जो है मात्र एक जीविकोपार्जन साधन नहीं रही, बल्कि यह अब ग्रामीण समाज की आय का मुख्य स्रोत बन गई है। किसानों की आय बढ़ने से उनके सामाजिक एवं शैक्षिक स्तर का जो है विकास हुआ। इसके कारण बच्चों ग्रामीण क्षेत्र ग्रामीण क्षेत्रों के लोगों में स्वकेंद्रण का भावना का विकास हुआ, जिससे पारंपरिक संयुक्त परिवारों के स्थान पर एकल परिवार की व्यवस्था प्रचलन में आई। हरित क्रांति के कारण जो है लोगों की आय में वृद्धि हुई और इसने ग्रामीण समाज में पारस्परिक रूप से चली आ रही प्रथाओं जैसे जजमानी प्रथा, वस्तु विनिमय यानी वस्तुओं का अदला बदली आदि का जो है समाप्त किया गया। हरित क्रांति के विषय में यह कहना अनुचित नहीं होगा कि यह छोटे और सीमांत किसानों की तुलना में बड़े किसानों के लिए अधिक लाभप्रद रही। इसका मुख्य कारण नई तकनीकों में लगने होने वाली लगने वाली अत्यधिक लागत थी, जिसे छोटे किसानों द्वारा जो है वहन करना संभव नहीं था। इसका जो है परिणाम यह हुआ कि धनी या इसका परिणाम यह हुआ बच्चों की धनी व निर्धन किसानों के बीच असमानता बढ़ती गई। कुछ स्थानों पर इस असमानता की वजह से संघर्ष भी हुए। जहां हरित क्रांति ने अर्थव्यवस्था समाज जहां हरित क्रांति ने अर्थव्यवस्था समाज तथा सांस्कृतिक बदलाव में किए किए वहीं इससे कई नैतिक समस्याएं भी उत्पन्न हुई। उत्तर भारत के क्षेत्रों किसानों जैसे पंजाब, हरियाणा तथा पश्चिमी उत्तर प्रदेश में नशा, शराब आदि के सेवन की प्रवृत्ति बढ़ी।
हरित क्रांति का महिलाओं के जीवन पर भी जो है व्यापक प्रभाव पड़ा। हरित क्रांति से पूर्व महिलाएं बाहर खेतों में काम करके घर के पुरुष सदस्यों का जो है हाथ बटाया करती थी, लेकिन किसानों की बढ़ती आय तथा मशीनों के बढ़ते प्रयोग ग्रामीण महिलाओं का स्वतंत्रता कम हो गई।